Newton's laws of motion question number 24 question क्या है एक ब्लोग है 30 cm को 30 cm का ब्लोग है और 3 kg का है यह एक फ्रिक्शन ले सर्फेस पर रखा हुआ और इसके उपर एक स्ट्रिंग की हेल्प से स्ट्रिंग और पुली की हेल्प से फोर्च लगा रखा है दोनों साइड में एक इस टेरिक्शन इस टेरिक्शन में फोर्च है 20 newton अब क्वेशन यह है कि अगर इस ब्लोग को दो पार्ट में डिवाइड करें एक 20 cm का रखेंगे और एक 10 cm 20 cm का रखेंगे इसका मास कितना होगा 2 kg वसका मास 1 kg तो हमें यह पूच्छा है कि इन दोनों के बीच में कॉंटक फॉर्स कितना है यह कॉंटक फॉर्स होगा यह वाला मैं लों अलनी देगे कोन्ठ्क फॉर्स टैया है टिक है टिक टिक कॉंटक फोर्स का जो अफ है इस ईसका में लेग यह है करें तो इसे पैसे करेंगे प्यानि पूरस शिट्म को को कांट पर सिच्ट्ड կह लग State तो दो एक्सेलेशन से अगर इस ब्लोक को मुझ करेंगे तो भी इस एक्सेलेशन से मुझ होगा तो प्ले एक्सेलेशन करते हैं अगर इसको एज़स्टेम मानता हूं पूरे को 3 kg ब्लोक को और इस पे कितना फॉर्स लग रहा इस डिरेक्शिंट में तर्टीव न्यूटन इस इतना हुद है में में एक इतना अगया 32-20 कितना हुद 12 12 by 3 यह 4 में पर सेक्ट स्कॉर क्या गया एक्सेलेशन इस पूरे का एक्सेलेशन कितना है यह अब अगर मैं केवल एक पार्ट को मान यह जिए 20 संटीमेटर को 20 संटीमेटर यह निए 2 kg इस 2 kg पे कॉन कॉन से फोर्स हैं एक सिथा जिदा दिख ख्राइ Alf Line एक स्कॉंटेक फॉर्स लका रहा है कि एफ तो इहां पे एकक स्टों से लेट कर रहा है इस तेरेक्षिन में एक्सेलेशन कोर करेंगा चिप यब यह फो ज्यादा हुए फीन 2, net force है, कितना है, M A, M कितना है 2, A कितना है 4, F कितना हुए है, 32 minus 8, कितना है F, 24 newton, F 24 newton, good.